हेलो बच्चों, welcome to CENTUM Academy YouTube channel. YouTube channel पे आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम आपकी ज़िंदगी बदलने वाले हैं। आज हम लाए हैं एक ऐसा सवाल जो कि आपके limit के कंसेप्ट को और निखार करके रख देगा। तो दोस्तों ये एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन है जो कि काफ़ी रेयर टाइप ऑफ क्वेश्चन है। JEE Main JEE Advanced में थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आते तो हैं बट वो काफ़ी रेयर होते हैं और इनसे आपकी जो कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग है वो और भी बेटर होती है। तो आइए दोस्तों बिना वक्त बर्बाद किए हुए इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं और देखते हैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। Which of the following statements are incorrect? तो इनमें से कौन से स्टेटमेंट गलत हैं उन्हें हमें चूज करना है। तो ये मल्टी करेक्ट ऑप्शन हो सकता है। तो आइए सबसे पहले ऑप्शन नंबर ए को पढ़ते हैं। इसमें कहा गया है कि if limit of f of x as x tends to c and limit of g of x as x tends to c both do not exist, जी हाँ both do not exist, then the limit of f of x into g of x as x tends to c also does not exist. तो दोस्तों यहाँ पे जब भी आप किसी स्टेटमेंट को इनवैलिडेट करते हैं तो it is sufficient to cite an example. एक एग्जाम्पल दे के आप उस क्वेश्चन को गलत साबित कर सकते हैं। तो यहाँ मुझे अगर इस स्टेटमेंट को गलत साबित करना है तो मुझे बस एक एग्जाम्पल देना पड़ेगा और मेरा काम हो जाएगा। तो यहाँ एक ऐसे फंक्शन एफ ऑफ एक्स और एक ऐसे फंक्शन जी ऑफ एक्स को खोजते हैं जो कि सेम पॉइंट सी पर limit इनकी एग्जिस्ट नहीं करती है, पर उनके प्रोडक्ट की जो limit है उसी सेम पॉइंट सी पर एग्जिस्ट करती है। तो दोस्तों इसका एग्जाम्पल बहुत सिंपल सा मैं लूंगा यहाँ पे। तो ए के लिए एक सिंपल सा एग्जाम्पल मैं लेता हूँ, एक piece wise function f of x जो कि है two when x is greater than equal to zero and minus two when x is less than zero. ठीक है, तो यहाँ पे ये देख पाना काफी आसान है कि the limit of the function as x tends to zero does not exist. जी हाँ, left hand limit minus two है यहाँ पे और राइट हैंड limit टू है, तो limit जाहिर तौर पे एग्जिस्ट नहीं करेगी। और साथ ही साथ एक और फंक्शन लेते हैं जी ऑफ एक्स जो कि ऑलमोस्ट सिमिलर लुकिंग है, तो one when x is greater than equal to zero and minus one when x is less than zero. इसकी भी limit as x tends to zero exist नहीं करेगी दोस्तों। और रीजन क्या है? रीजन यही है कि लेफ्ट हैंड limit होगा माइनस वन और राइट हैंड limit होगा प्लस वन। अब इन दोनों को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तब क्या होता है, आइए देखते हैं। जब मल्टीप्लाई करते हैं इन दोनों फंक्शन को तो जो सिमिलर डोमेन वाले हैं वो मल्टीप्लाई कर जाते हैं। जैसे greater than equal to zero वाला मल्टीप्लाई कर जाएगा तो टू और वन मल्टीप्लाई कर जाएंगे तो आपको मिलेगा टू, माइनस टू और माइनस वन भी मल्टीप्लाई कर जाएंगे तो आपको फिर से मिलेगा टू। सो ये फंक्शन बेसिकली क्या है? ये फंक्शन है टू फंक्शन, एक constant function. So it doesn't matter whether x is greater than equal to zero और लेस देन जीरो, ये फंक्शन हमेशा हमेशा के लिए टू ही रहेगा। तो इसकी जो limit है इसकी जो limit है as x tends to zero ये एग्जिस्ट करेगी और इसकी वैल्यू होगी टू। तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल काफी था स्टेटमेंट नंबर ए को रॉन्ग प्रूफ करने के लिए, इनकरेक्ट प्रूफ करने के लिए। तो यहाँ हमसे पूछा गया है which of the statements are incorrect. तो जी हाँ, ए हमारा ऑप्शन तो होगा क्योंकि पूछा गया है इनकरेक्ट और ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। चलिए अब बढ़ते हैं उसी प्रकार से स्टेटमेंट नंबर बी की तरफ। If limit of f of x as x tends to c and limit of g of x also as x tends to c, the both does not exist, both do not exist होना चाहिए, both do not exist, then limit of f of g of x also does not exist. तो दोस्तों मुझे लगता है कि ये भी गलत होने वाला है। क्यों? आइए एक एग्जाम्पल देखते हैं। तो मेरे पास एक बहुत सुंदर सा एग्जाम्पल है। मान लीजिए कि एफ ऑफ एक्स आपका G I F of x function है। जी हाँ, स्टेप फंक्शन है। हम सबको मालूम है कि जो स्टेप फंक्शंस होते हैं उनके ग्राफ डिसकंटिन्यूअस होते हैं एट इंटीग्रल वैल्यूज। तो मैं छोटा सा ग्राफ भी बना देता हूँ उसका जल्दी जल्दी, ठीक है। तो सारे इंटीग्रल वैल्यूज पे ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस होते हैं। हाँ जी, डिसकंटिन्यूअस किस तरीके के होते हैं? जंप डिसकंटिन्यूटी होती है सारे इंटीग्रल पॉइंट्स पे। तो क्या मैं कह सकता हूं कि ये जो फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, इसकी limit as x tends to zero does not exist है, राइट? क्योंकि अगर आप जीरो पे देखें तो लेफ्ट हैंड limit माइनस वन है और राइट हैंड limit जीरो है, तो limit डजेंट एग्जिस्ट। आइए एक और फंक्शन लेते हैं जी ऑफ एक्स, जो कि है फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स। जी हाँ, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स भी आपने सब देखा है। फ्रैक्शनल पार्ट बेसिकली एक डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है जो कि ऐसा दिखता है। जी हाँ, यहाँ पर भी जंप डिसकंटिन्यूटी देखने मिलती है हर इंटीग्रल वैल्यूज पे। तो what about the limit of this function as x tends to zero? Limit of fractional part of x as x tends to zero, आप देखोगे जीरो के राइट तरफ limit जीरो है बट लेफ्ट की तरफ वन है, तो इसका भी limit एग्जिस्ट नहीं करता है। जी हाँ, तो हमारा जो फंक्शन है एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स दोनों के limit एग्जिस्ट नहीं करते हैं as x tends to zero. But यहाँ पे अगर मैं f of g of x देखो, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे f of g of x की बात की गई है, तो f of g of x की बात करूं तो limit of f of g of x means आपको फ्रैक्शनल पार्ट डालना है जी I F के अंदर, राइट। अब देखिए इसमें क्या होता है दोस्तों, इसका limit निकालना बहुत आसान है। अगर आपको ये बात मालूम है कि जो फ्रैक्शनल पार्ट होता है वो एक बाउंडेड फंक्शन होता है जीरो से वन के बीच में। जी हाँ, तो इसकी वैल्यू जीरो से वन के बीच में नॉट इंक्लूडिंग वन ही होती है। तो ऐसे किसी फंक्शन का अगर आप जी I F निकालोगे तो जाहिर तौर पे जो आपका आंसर है वो हमेशा ही जीरो आएगा। तो अगर ये बात आपको पता है तो इसका आंसर स्ट्रेट अवे जीरो होगा। मतलब क्या दोस्तों कि limit of f of g of x as x tends to zero exist. तो स्टेटमेंट नंबर बी भी हमारा गलत हो गया। इसका मतलब स्टेटमेंट नंबर बी भी हमारा सही ऑप्शन है, क्योंकि उन्होंने पूछा है कि which of the statements are incorrect. और चलिए दोस्तों इसी प्रकार से बढ़ते हैं स्टेटमेंट सी की तरफ और यहाँ पढ़ते हैं जो स्टेटमेंट दिया गया है।
If limit of f of x as x tends to c exist and limit of g of x does not exist, तो एक एग्जिस्ट कर रहा है, एक डजंट एग्जिस्ट कर रहा है। जी हाँ, एक एग्जिस्ट कर रहा है और एक एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, तो limit of g of f of x as x tends to c also doesn't exist. तो दोस्तों इसको भी रिफ्यूट करने का एक एग्जाम्पल है, तो आइए देखते हैं कि कौन सा एग्जाम्पल ऐसा है जिससे मैं स्टेटमेंट को इनवैलिडेट कर सकता हूं। तो दोस्तों आइए देखते हैं इस फंक्शन को sin x by x, sin x by x as x tends to zero, ये limit एग्जिस्ट करता है दोस्तों। ये काफ़ी प्रचलित limit है जिसको आप ट्रिग्नोमेट्रिक limit के नाम से भी जानते हैं। सो ये फंक्शन का जो limit है वो होता है वन, तो ये एग्जिस्ट करता है। और आइए साथ ही साथ एक ऐसा फंक्शन देखते हैं जी ऑफ एक्स, जो कि आपका वापस से मैं देना चाहूँगा स्टेप फंक्शन, और ये जो limit है as x tends to zero does not exist. हमने पहले भी ये देख लिया है कि ये limit एग्जिस्ट नहीं करता है। अब आइए देखते हैं दोस्तों g of f of x के बारे में हम क्या कह सकते हैं। G of f of x means G I F of sine x by x as x tends to zero. दोस्तों यहाँ पे मैं आपका ध्यान केंद्रित करना चाहूँगा साइन एक्स बाय एक्स के ग्राफ। तो दोस्तों साइन एक्स बाय एक्स का जो ग्राफ होता है वो एक रिपल की तरह होता है, जहां पे यहाँ डिसकंटिन्यूटी आती है जीरो के ऊपर। तो इसका जो वैल्यू होता है slightly left to zero and slightly right to zero, ये वन से छोटा होता है। तो sine x by x basically is a value which is tending to one minus, ठीक है। तो वन माइनस मीन्स वन से थोड़ा सा छोटा होता है, तो इसकी जो जी I F होगी दोस्तों वो क्या होगी, जाहिर तौर पे जीरो हो जाएगी। तो या तो आप राइट साइड से आओ या लेफ्ट साइड से आओ जीरो पे, आपका sine x by x one से थोड़ा सा छोटा ही रहेगा, तो उसका जो जी I F है वो जीरो होके आ जाएगा और ये limit एग्जिस्ट करेगी दोस्तों। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन हमें, यहाँ पे जो स्टेटमेंट हमसे हमें दिया गया था वो कहता है कि ये limit एग्जिस्ट नहीं करेगा, जो कि बिल्कुल ही गलत है। तो ये statement is incorrect, that means ये ऑप्शन हमारा सही ऑप्शन होगा। तो ए बी सी अभी तक तीनों सही के सही निकले हैं। आइए बढ़ते हैं ऑप्शन नंबर डी की तरफ। डी कहता है कि if limit of f of x as x tends to c and limit of g of x as x tends to c both exist, then limit of f of g of x and limit of g of f of x also exist. मुझे इस स्टेटमेंट से भी ऐतराज है, मुझे लगता है कि ये स्टेटमेंट भी गलत है, क्योंकि एक एग्जाम्पल मेरे दिमाग में आ रहा है, आइए मैं शेयर करता हूं आपके साथ। तो देखते हैं डी ऑप्शन में ऐसा कौन सा हम एग्जाम्पल ले सकते हैं। आइए लेते हैं एक बहुत सिंपल सा फंक्शन एक्स प्लस वन, ठीक है। इसकी limit as x tends to zero exist करती है, जाहिर तौर पे एग्जिस्ट करती है, जिसका आंसर है वन। पर एक ऐसा फंक्शन लेते हैं जो कि इसका हाँ, एक ऐसा फंक्शन लेते हैं one by x minus one, इसकी भी limit एग्जिस्ट करती है as x tends to zero, right. देखिए दोस्तों, मैं, मैं, मैं करना क्या चाह रहा हूं, मैं basically f of g of x को एक ऐसा रूप देना चाह रहा हूं जो कि जीरो पे एग्जिस्ट ना करे। तो इससे अच्छा क्या फंक्शन हो सकता है? तो दोस्तों यहाँ पे g of f of x क्या होगा, g of f of x में आपको डालना है x प्लस वन को x की जगह पे। तो जब आप वो करोगे तो आपका जो आंसर आएगा f of g of x का वो हो जाएगा one by x plus one minus one, जो कि है वन बाय एक्स। अब क्या इसका limit एग्जिस्ट करेगा? क्या वन बाय एक्स का limit एग्जिस्ट करेगा as x tends to zero? जी नहीं दोस्तों, वन बाय एक्स का limit एग्जिस्ट नहीं करेगा। मतलब क्या कि limit of g of f of x as x tends to c, जो कि हमारा जीरो है, यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता है। तो यहाँ पे एक भी फंक्शन अगर हम लोग ने दिखा दिया कि g of f of x या f of g of x exist नहीं करता है, तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट साबित हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे ध्यान से पढ़िए, स्टेटमेंट के ऑप्शन में क्या लिखा है। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे गलती करेंगे। यहाँ कहा गया है कि this and this also exist. तो अगर आप दिखा दो कि एक भी ऐसा है जो कि एग्जिस्ट नहीं करता है, तो दोस्तों आपका काम बन गया। आपको ये दिखाने की जरूरत नहीं है कि दोनों एग्जिस्ट नहीं करता है। So when two statements are connected by and operator, it is sufficient for you to show that one of the sub-statements is incorrect. You don't have to really invest your time in showing the both statements are incorrect. तो इसमें से एक भी स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया तो हमारा काम बन गया। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी का जो स्टेटमेंट है वो भी इनकरेक्ट है, मतलब ये भी हमारा सही जवाब है। तो इस क्वेश्चन में सारे के सारे options A B C D सही है दोस्तों। तो आशा करता हूं इस क्वेश्चन की मदद से आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी मिली होगी LIMITS चैप्टर में। और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें। और मैं तो ये चाहूँगा कि आप और भी एग्जाम्पल्स मुझे कमेंट बॉक्स में दें जहाँ पे ए, बी, सी और डी को, ए, बी, सी और डी स्टेटमेंट को रिफ्यूट किया जा सकता है, इनवैलिडेट किया जा सकता है। तो मेरे एग्जाम्पल्स तो आपने देख लिए हैं, अब मैं चाहूँगा कि आप अपने भी एग्जाम्पल्स दें और थोड़ा हट के एग्जाम्पल्स दें कमेंट बॉक्स पे, और बताएं कि और कौन से एग्जाम्पल्स लिए जा सकते हैं ताकि इन स्टेटमेंट्स को इनवैलिड प्रूव किया जा सके। Thank you so much for watching, bye bye, take care and stay safe.